कि नमस्कार में हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं अनादी टीवी का खास कारक्रम सत्ता का फाइंडल पांच अगस्त जी हां ये वो तारीख है जो भारत के इतियास में हमेशा के लिए अजर अमर होने वाली है इस दिन अयोध्या में भगवान राम के भव्य मंदिन न स्विर्मान का शला न्यास होगा भारत में आम कहवते राम जी करेंगे बेडा पार है कि राम जी ने बड़ा पार भी किया है और बड़ा गर्क भी लेकिन सिर्फ राजनितिक दलों अब फिर राम याद आने लगे हैं कारण वही चुनाव अब तक राम मंदिर को ले कर कोई भी बयान देने से बस्ति आई कांग्रेस के नेता कमलनात उपचुनाओं की तयारियों की बीच अचानक राम को याद करने लगे हैं तो मतलब साफ है साफ्ट हिंदूत्व की रहा पर कांग्रेस फिर दोड़ने को तयार है राम मंदिर सलन्या से चार दिन पहले शुक्रवार क कमलनात ने अचानक वीडिया में 17-second का वीडियो जारी किया है इस में उन्होंने कहा मैं ऐध्या में राम मंदिर निर्मान का स्वागत करता हूं देशवासियों को इसकी बहुत दिनों से अपेक्षा और आकां चाती राम मंदिर का निर्मान हर भारत वासी की से मती सेो औरा और आत्मांशाती राम मंदिर का इन्मान हर भारतवासी की से हो रहा है यह सिर्फ भारत में ही संब्द अब जबकि उपचुनाव फिलाल दूर की कोड़ी है पार्टी में सक्री बावाओं पर उनके ही विधायक निसाना साथ रहे हैं ऐसे में कमलनात का राम राग क्यों और किसके लिए इसके माइने तलासना कोई मुश्किल काम नहीं है इससे साफ संकेत है कि राम से किनारा कर कमल देखो राम मंदिर भूमी पूजन से पहले जारी हुए कमलनात के इस वीडियो पर वीज़ेपी प्रवक्तर अजनी सग्रवाल ने बड़ा हमला बोला है लाखों करोडों देश दुनिया के लोगों की अपेच्छा आस्था का केंद्र रहा है अयुद्या में भगवान स्री राम का मंदिर और सुप्रीम कोट केंद्रने के वाद में अब भगवान राम का मंदिर भी बनने जा रहा है ये वही कमलनाच जी हैं जो चंद महिने पहले भगवान स्री राम के मंदर का ब्रोध करते नजर आये थे ये उसी कांगरिस पाइटी के हैं जिस कांगरिस पाइटी के पेट में और दिमाग में अभी भी मंदर के दर्माड के नाम पर दर्द हो रहा है इनके संगी सांथी दिगवजय सिंग जी हो या इनके राष्टी अध्यक्ष रहे राहुल गांदी जी हो सभी इस पूरे मंदर दर्माड की प्रिक्रिया में छुपद नजर आते हैं, तंजकस्ती नजर आते हैं, मजाक बनाते हुए नजर आते हैं कमलना जी यह चुनावी विशय नहीं है, कि कभी आप बरोध करदो कभी आप समर्थन करदो, यह आस्था का सवाल है तो आस्था का सवाल है और निश्व से पूरे देश दुनिया के लोगों की इसमें आस्था है तो कमलनात अभी तक खुद को अनुवान बक्त कहते हैं छिंदवाडा में उन्होंने हनुआन जी का भवी मंदिर अपने खर्चे पर यही कारण है कि कांग्रेस के तमाम प्रवक्ता सोसल मीडिया में लिखते फिर रहे हैं कि राम मंदिर का सलन्यास तो 1989 में प्रधान मंतरी रहते राजी उगांदी नहीं करा दिया था अब तो उप्चारिक्ता निभाई जा रही है यह भी सच है कि 2018 में विदान सवा चुनाओं के पहले कांग्रेस राम और सिवकी सरण में गई थी दिगवैज सिंग ने संगत से पंगत की शुरुआत और चाम राम राजा के दर्शन के बात की थी इसके बाद महाकाल मंदिर से यात्रा भी उन्होंने शुरू की थी चुनाओं प्रचार्ष शुरू किया था राम बन पत्गमन की योजना भी कांग्रेस न तो सवाल तो उनसे भी पूछे जाएंगे यही कारण है कि पार्टी ना फिर से राम की सरण में जाने का फेशला किया है जिससे कि वह वहु संक्कवर्ग में द्रखता अपना जनाधार संबाल सके अब राम जी किसका बेडा पार करेंगे यह तो राम जी जाने लेकिन जानने तो यही कह रहे हैं कि राम नाम की लूट अब किसी के काम आने वाली है नहीं इस पूरे मुद्दे पर पॉलिटिकल एडिटर लली दुपन्यू क्या प्रदिग्या दे रहे हैं जरा उनको भी सुन लेते हैं देखिए कमलनात के इस वीडियो को 17 सेकंड के वीडियो में जो उन्होंने राम मंदिर के पती सद्वाउना निर्मान के पती जो बताई है उसको अगर आप एक आम आदमी की तरह देखेंगे तो आपको लगेगा कि यह उनकी नेक नीती है एक बड़े पॉलिटिशन है और बड़े मुद्दे पे बड़े धार्मी किश्व पे अपनी सद्वाउना बता रहे हैं लेकिन जब आप इसकी परताल करेंगे जब इसकी टाइमिंग की परताल करेंगे समय की परताल करेंगे तो आपको लगेगा कि कहीं ने कहीं इसमें राजनितिक लालश भी है क्योंकि त साफ्ट हिंदुत्व है कॉंग्रेस का यह हमेशां इस चक्कर में कॉंग्रेस एक्सपोज हो जाती है हमें यादे लोगसवा चुनाओं से पहले भी राहूल गंदी ने बहुत सारे मंदिरों की चोकड पर दस्तक दी थी बहुत सारे दर्मिस्तलों पर गए थे शायद मुझे इंपी में जोग चुनाओं उसके लिए फिर वही राम मंदिर का राग हलापा है तो इसको कहीं ने कहीं राजनित्ती से भी जोड़ा जाएगा चाहे बीजेपी जोड़े चाहे मदाता जोड़े दूसरा यह जो कमलनाच जो आज कह रहे हैं यह चीज वो इसके इसके जस्ट विरोध में एक बार वो खुद भी बयान दे चुके हैं कि एक साल पहले जब लोकसवा चुनाओं से थोड़ा सा पहले की बात है जब बीजेपी ने सुप्रीम कोर्ट में राम मंदिर को लेके एक अरजी लगाई थी सरकार की तरफ से सरकार ने तो तब कमलनाच ने कहाता है कि कॉंग्रेस हमेशा इस मुद्दे पे भ्रमित रही है उनका अपना एक धर्मसंकट रहा है क्योंकि उनका एक बड़ा ऐसा वोट वोट है मद्दाता वर गया है उनका जो राम मंदिर मुद्दे से असहमत रहा है लेकि वो कॉंग्रेस का बड़ा वोल्ड बिंग तो चक्र में हुआ यह कि बीजेपी ने इस मुद्दे को बहुत सफ़ाई से हाईजेक कर लिया और इसमें कहीं ने कहीं गलती कॉंग्रेस की भी रही क्योंकि जब जब बीजेपी ने तीस साल पहले इस मुद्दे को उठाया था मतलब भरपूर तरीके से आडवनी के रथियात मद्दा बना रही है और इस चक्कर में हुआ यह कि वह जाने ने में सच्मुछा BGP का मुद्दा बन गया और बीजेपी ने भी वो सोधा मनजूर किया कि हम इस इस को मुद्दा बना रहे हैं और उसका फैदा ये हुआ कि वो दो से 302 सीटों तक पहुंच गए केवल राम मंदिर ही नहीं और भी उनके मुद्दे थे उनकी मेहनत रही होगी उनके कारे करता है उनका बड़ा नेटवर्क है लेकिन राम मंदिर भी एक मुद्दा था बीजीपी का जिसने उसके रफ्तार में उसकी उडान में कही ने कही मदद की है तो कॉंग्रिस जब जब इस तरह से सीजनल साफ्ट हैंड़ों तो बताती है अपने आपको करती है तो वो एक्सपोज हो जाती है ऐसा मेरा मानना है अभी भी कमलनात की भावना सही होगी लेकिन टाइमिंग गलत है बिलकुल सवाल तो वही है कि टाइमिंग आखिर क्यों है और किस लिए है और इस मुद्दे पर हम और जदिक चर्चा के लिए स्टूडियों से जुड़ते हैं जह हमारे एडिटर इंची प्रकाश भटनागर म परेज किया मंदिर के विरोधी भी रहे सिलन्यास का श्रेवी लेना चाहते हैं पुनी के प्रधान मंत्री के रहते हुए उस धांचे को गिरा दिया गया जिसमें कोई एक्षन नहीं हुआ अब फिर से कॉंग्रेस राम नाम की बात करने लगी है इसको किस नजरिये से देख हिंदुत नाम की कोई चीज लोगों पर असर करेगी वोटों के माम ने क्योंकि हिंदुत का जो मुद्दा बीजेपी के साथ स्वभाविक तोर पर जुड़ा हुआ है उसे कांग्रेस हो चुकी कब का जो समर्थन था उसका जो पहचान थी उसकी वो इंद्रा गांदी के उसके बाद आप देखेंगे के राजीव गांदी ने वाककी में राम मंदी का ताला कुलवाया अदालत के आदेश के बाद ठीके लेकिन उने परिणाम पता नहीं थी क्या होगा और दुसरी बाद कांग्रेस जो के रहें के एटी नाइन में उनना शिलन्यास करवा ज़े ब सब्सक्राइब नहीं होता तो भी बीजेपी की सीटें दो सीटों से बढ़ती ही बढ़ती क्योंकि देश में उसकी राजनितिक ताकत थी दो सीटें उसका कारण था इंद्रा गांदी की हत्या तो वह एक अलग इशू था उसको आप इन दो से एटी नाइन वाला उस एपिस बीजेपी करती तो उसे जो हिंदू है आम जो बड़े स्वाबाविक अंदाज में लेता है कि हाँ ये पाल्टी जो है हमारा पक्षलेती बहुसंक्यों का पक्षलेती है ये तुस्ती करन की निती के खिलाफ है और बाद में जो है वो आप ये देखेंगे कि बीजेपी जो क ने देखा गुज्रात चुनाओ के समय जब गुजरात में विधान सभा के चुना हुए थे तब गुज्रात के अधर कि अगर थोड़त में पुझा पाठी तो बाद में अपना जनेव दिखाया फिर पंडित राहुल गांधी केला है तो इनका असर क्या हुआ हुआ इनका कि गुजरात के अंदर कांगर्ष थोड़ी सी बढ़त मिली थी तो वहार्दिक पतेल ने कारण जिगलिष तेकर अनल पर स्थाकॉर के कारण कारण कॉर्ण गुजरात में ने कोई बढ़त ने मिली थी लेकिन कांगरेस कभी भी चीजो को पहचानने में मुझे लगता है कि सभ में एक जाहिए ते रहुंछार वाल गांदी का अओनिष्मा बन्दिया जाने का उन्हों बुझा एक राज्य कंदर उसको इस्टेबलिछ लिया राज्य कंदर अदर इसको एक कर पर कंद्दियों लेकिन लेकिन ऊज्या नहींुम्यें कोई वईसा लाब नहीं जो भीजेपी क करेंगे बेडा पार तो रम जी नताय कर लिए किस्का बेडा पार करना है एक शुका नियुस्य के डर से टर्सי के नद्र में वान आप केंदर सरकार का अध्यादेश आचुका राम मंदिर बनना बनके रहे गाप उप दिक्कत नहीं है तो आप समर्थन कर रहे हो यह बता रहों कि पूरे भारतियों की सेमती है यह सेमती कमलनाथ को तब बनानी चाहिए थी जब बीजेपी आंदोलन कर रही थी और कांग्रेस भी क कि तो इसके बात की 10 साल की मनमोन चिंह की सरकार में कमलनाथ मंत्री थे तब यह बोलते तो बात असरदार होती अज अगर यह राम मंदिर की बात कर रहे और उस सरकार में जिस सरकार ने सुप्रियम कोर्ट में हलपना मा दे दिया था कि राम काल्पनी परात्र है और कोई शुनाकार दियल जिसको नासा की तष्वियर बतारी है की वे शुनाब शुन हे लीज कच WCI पना के लिग वे की छीज कोई है समुधर के अंदर इसको मतलब माना जाता है यह किन कांग्रेस कांग्रीस तो गल्तिया कर FCC कुछिद ही असी में भा ली वह की रही है अगर आप एक पक्ष के साथ और फिर आप बदल रहे हो वो तो बिचारे मजबूरी के अंदर अलप संक्यों को बीजेपी को वोट नहीं देना इसलिए कांग्रेस को वोट दे रहे हैं जहां पर कोई दूसरा विकल्प नहीं है तो यह तो कमल्ला गज़ती है इसका 27 चुनाओ करने का पार्वि का स्वाउं को स्कीश करते हैं पताने क्यों को को थनी कि किस ने सला दी उन्हों ने बोला अечे बात है बात है चुए अबनाने बेंगा स्वाव्त की uniform में जे कि पाइइ लगे दुरुस्ती में और तंसम पेमें रहे हैं, उनके जो गूरुबा स्वारुपा रुभारान्स वर्सवती वो मुहरत को लेके सवाल उठाते हैं वो शंक्राजारे जी जो सवरुपा-नंस वरशवती कांग्रेस समर्थग ही माने जाते उनके ऐक तरह से ठप़ाये हैं और ढ़ली दिगिविजै अभी तक वो राफेल पर बोत लंबे समय बाद जिस पर राहूल गांदी ने इस बार सवाल ने उठाए वही पुरा ने क्या मित्या भाई आप ने तो उसको सोदे को निरस्ट कर दिया था एक सोविस सोदो की बात करी तो किसी नतिया पर नहीं पहुच पाया ते यह देश की थी इस सरकार ने कर दिया इसके उपर जो भी आपने आरोप लगाए थे वो कोड से लेकर सारी चीजे हो गई कोड के अंदर सारे कारजात पेश हो गई सारे देश ने देखा और उसके बाद पिछली बार से ज्यादा अगर नरे नमोदी लेके आए तो इन सवालों का कोई मत दिखा पाएंगे आपको लगता है कि आप राम मंदिर की बात कर रहे हैं कि जैसा हमने उद्धव ठाकरे को देखा था कि वो परिवार जाते है सुप्रिम कोड के फेसले के पहले उसके बाद जब वो कॉंग्रेस और एंसीबी के साथ सरकार बना लेते तब वो कहते हैं कि मै अधिया जाओंगा लेकिन वो साथ कमनलाथ नहीं दिखा पाए राम बन पत्कमन एक बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट था पंदरा भाहिने में एक कमसा में उसकी एक आधे की रखा जाती शलन्यास हो जाता जैसा कि राम मंदिर का के रहे हैं तो कुछ एक स्टेंड ले पाते व उद्ध उठाकरे को पता है कि कांग्रेस और न्सीप की मजबूरी है अगर बीजेपी को सत्ता से दूर रखना तो आपको उद्ध उठाकरे को समर्थन करना पड़ेगा और उद्ध उठाकरे अपनी पहचान क्यों खोएंगे बिल्कुन वो तो पीजेपी से ज्यादा कट् प्रदेश को तो ना देना हो तो मत दो इस मुद्ध पे वो कम से कम बिल्कुल भी पीछे नहीं अटेंगे और इंको समर्थन देना मजबूरी है अब कांग्रेस की आप देखो दूविदा कैसी है मतलब आप इस समय तो घर कांग्रेस रामंदिर का कोई विरोध कर भी नही कि उसने भी मतलब को कांग्रेस तो अब वो कोई इसू नहीं है लेकिन मद्यप्रदेश के उप चुनाओं में रामंदिर का कोई इसू होगा अब ये इसू चुनाओ तोर पे बीजेपी के खाते में श्रे जा चुका है नरेन मोदी की सरकार के खाते में श्रे चला गया जिन मुद्दों को का बीजेपी के कोर मुद्दे माना जाता था उसमें सबसे बड़ा मुद्दा राम मंदिर था धारा 370 थी दो ऐसे बड़े इशू थे जिनको लेके बीजेपी लंबे समय से दोनों ही मामले में उसका जो समर्थक वर गए मुझे लगता है कि अब संतुष्ट प्रभु पटेरिया जी हमारे प्रफोन लाइन को उनसे भी समझ लेते हैं प्रभु जिस प्रकार से राम याद आए हैं अचानक से कमल ना तो चोटा सा वीडियो करते हैं जिसमें कहा जाता है कि राम मंदिर के समर्थन इस देश की आकांग्षा का प्रतीक है और इसका निर नियास होना है उसके पहले समर्थन क्या बताता है कि राम मंदिर के लिए वाकई एक सुपकामना संदेश इसको लिया जाए या उप्चुनाओं के मद्दे नजर इसको कोई एक संदेश छिपा इसमें या कांग्रेस की समझ में आ गया कि बहुत संक्या वर्ग से जुले जो जो इनकोड़ित में च्रिटज जाएं तो यह एक वीडिए OPra जारी करा देखुकिया ़े कूछ देख रहें foreign देख रहा है कि अपने अपने आपको हनुमान जी का फंप्र रहा है, बढ़े अराद्ध है वाज़ंग बली राम भगवन की पूजा करते हैं, एक तरिके से कबनला की ये साविश करने की खोशिश कर रहा है, और खाटकर कबनलाथ वो राम के खिलाफ नहीं है, अब दीरे से पूजा करते हैं, वो राम मंदर का जो दर्वाजा ताला खोला था, तो राजेज गादी ने खोला था, जा पहली पर पूजा के अनत्य थी तो जवारला नहरू ने जी थी, वो सारी चीजें लेकर वाहीं को उनको जाना है, उनको चुनाओ के लिए और को चुनाओ के लिए बड़ा एक पॉइंट है, जो से भटागर की कह रहा है, देश की एक दिशा तै हो गई है, जो भी स्रे जा रहा है, वो सर्केल सर्दार को जा रहा है या भाजवागों को जा रहा है, क्यों इस्तु लबने समय से पड़े हुए थे, उनको किसी और पार्टी ने एड्रेस नह को राव कर नामने सब्सक्राइब बात है, उनकर वीडियो एक भाजवागी प्रवक्ता है, रजमी चारगवाल, उनने एक ट्विट किया है, मैंने देखा है, कमल नाथ को वीडियो करी बार में सूट हूआ है, पहली बार उन पूरी धंचतने बाद कह भी नहीं पाए, बिल मैस चुनाओं में क्या कोई लाव होता दिखता है, या इस से कोई उप चुनाओं में, जो सब्ताइस रीटों पे उप चुनाओं होना है, उसमें कोई फर्प पड़ेगा कांग्रेस के फेवर में, देखी बटनागरी जी राम का मुट्टाप का नहीं है ना कमल नाथ का है, मदिप देश के राम वन गमन पत को ले ले लिए, चाह प्रीता माता मंदिर को ले ली जो स्री लंका में बनना है, इस दोनों इस्व भार्ती जंता पाट ये शिवरासी चौहान की देने मदिप देश के अमबात करें लिए लिए तो ये अनिल माधा दवी के इसके बाद इसी तरी जिसीता माता मंदिर का शुआ है उसको लेकर 10 करोड रुपय स्विलाज सरकार ने मजूर किये थे काम सुरूर नहीं होता है यह अले पाद है क्योंकि दो देशों के विश कमामला है जिसमें राज सरकार की जिसे लगाता है तो इसमें नजर नहीं आता है पूरगी फूर बीजे की खाते में जाता हुआ दिखाई ले रहा है बटनागर जी एक और चीज समझना चाहेंगे दर्शकों के लिए जैसे प्रभु जी ने भी जो चीज कही थी कि कांग्रेस कि यह कहेगी कि ठीक है मंदिर पूजा की अनुमती नहिरू जी ने दिलाई या तालेर गाजी वांदी ने लेकिन वह कि स्टेंड में कायम नी रहे क्योंकि यह सब को पता है कि मंदीर खुलवाने के चक्कर बाद में सावानों प्रक्रण हुआ जिसमें उन्होंने बहुसंक्यकवर को नाराज किया मामला वापस लेके इसके बाद मंदीर खुलवाया तो अल्पसंक्यकों को नाराज कर दिया और इसके प्रक्रण के ने फेसला दिया था शावानों के प्रक्रण में जो गुजार वत्ते वाला इशु था जो तीन तल्लाग का इसको पइदा हूआ इसका श्रे भी बिज्बी ने लिया बिलकुल निश्चित तोर पे जो मुस्ली महिला प्रभावित एह तो नरांद मोदी क वो पॉर्ट में जाकर उसा नहीं हो जाता कि कोई पंडितिया किसी मंदिर में जाकर आप के दो तलाक तलाक तो उस तरह से हो जाएगा तो यह भी श्रे कॉन ले गया बीजेपी लेगी नरेन तो आप इससे ताजूब लगाओ कि कांग्रेस भठकी वी किति है अगर मध्यप्रदेश में आप अभी राम मंदिर की बात चोड़ो तो राम मंदिर का यह जो सत्ता इसुप चुना होएं इसमें क्या असर होगा नहीं होगा यह कोई बड़ा इसू नहीं बड़ा इसू नहीं बड़ा के जाना चाहिए बिजली के बिलों का जो सो रुपे वाली बात आपने गई ती उस इसू पर जाना चाहिए कि वह बाइस सरकार में है या नहीं है कांग्रेस को तो पता ही नहीं चलता है कि उनने किन मुद्दों पर चुनाओ लड़ना मेने बतलब बड़ी ताजु किया अद्य लीडर्शिप में अमें मतलब रोज नहीं बाते हारी इखना टेयर ज्रावाद अव्या करने मैं चलता ही कब्ड़ाइब्ढ करनाब का वीडियो वायदी लोड़ा कमलनात Northwest कर ना कि जब उनको टोपी पहनाने की कोसिस की गई थी उन्होंने द्रड़ता से इंकार कर दिया था मनुझ एक सेकंड में रुकता हूँ अभी पिछली बार जब प्रदान मंत्री ने संबोधन किया देश के नाम यह को रोना को लेकर तो उन्होंने टोटल लाइन से त्योहार गिना लेकिन यह दम केसे आया इसी लिए आया को कि आपके पीछे कड़ा है बिल्कुल और एक और बदा हुआ कि जो रोजा अफ्तार पार्टियां थी वह बंद हो गई प्रभु जी इसको कैसे देखते हैं आपकी कांग्रेस को स्टेंड नी ले पा रही है ना वो अल्पसंगों के पक्ष में जाती दिखती है ना वह बहुत संक्यों को कि किसी एक में जाती तो दूसरे को नाराज कर देती है बिल्कुल मरोज जी कांग्रेस दावा डोर की स्टी में सुरू से रही है भारती जन्ता पार्टी का जब से गठन हुआ है यह जन्सम की जमार से उनका स्टेंड राम मंदिर को लेकर लेकर बिल्कुल क्लियर रहा है वो अपने स्टेंड पर कायम देशली वह अभी तक यह द चेहरा पार्टी को लेकर जेखे तो कॉंगरेस में भले राम मंदिर के दरवाजय खुलवाए हों वही कांग्रेस कोर्ट में हलाप नामाद देगे कि कैसी एक राम कालपने से राम पर को तो नहीं है वही कोंगरेस राम से त्टु को तोड़ने का कर्सा पर लाती है उसको ल इसा नहीं लगता है कि भटनागर जी जिस प्रकार से बीजेपी एक और चीज कोट कर रही है कि राम बंदी निर्वान के साथ निशाद की बात हो रही है निशाद राज की सबरी की हो रही है कि वो कैसे राजी की कल्पना करते दे अधिवासियों को बाकी जो वन्चित तब का उसको साथ लेकर चलते दें तो यह जब बीजेपी को आदिवासी वोट बेंक में अभी खलल पड़ा है या कैसेंद लगी कांग्रेस की ओर से तो यह मुद्धा भी कांग्रेस पर भारी पड़ेगा निश्चित तोर पर आप देखिए मनुद के मध्यप्रदेश के अंदर क कुछ शेत्र के अदिवासी तूटे कुछ शेत्र के बीजेपी के साथ रहें तो आप इससे अंदार लगा और क्यों टूटे बीजेपी से अदिवासी उसके भी कारण अग थे लेकिन बीजेपी ने आरेसेस ने मेहनत करके अदिवासी को अपनी तरफ जोड़ा उन्हे यह अदिवासी ने लिखाएंगे तो वो इसाई कैसे हो सकते हैं तो इसाई कैसे हो सकते हैं निष्ट तरभे है अदिवासी हैं तो आडिवासी रेन दो उन्हें वह जो बडेधेव की फूजा करें तो बड़ë देव को मानने दो जिसे मानते हैं जिसेया हूना जीवें orange करो zwevang के तरीके से मिशंधिलिब कोशिष की से शेवा के तरीकेसे रफ शोड़ के आृइज से ज्यादा सफ़ भी तो यह आपकी रण्नी टी है आपकी सोच समाज को कैसे जोड़ना एं तो मुझे लगता है किसी अलग अलग हम तो बहुत बिल्कुल जातियों में बिते में समाथimo抗ाला कई नहीं को न भी लिवtles कर kind लेकिन सीड़ी राजनितिय दाल लेकिन रास्स जो रच सिवा करने लेकिन अडराइसे हैं समधिक्षट परड़िखता का संदेज देदेग है हैं वह दलीतों को अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं वह आदिवाशियों को आप देखो ना पूरे देश के अंदर कांग्रेस का जो समर्थक वर्गता परंप्रागत सब जगे से अड़ गया अल्प्षंग जैक सिर्फ महां बोट दे रहा हैं कोई और विकल्प नह होना अची और संग्परिवार किस तरीके से काम कर रहा है लेकिन यह जरूरी कि देश में हमने वह दोर देखा जिस हमने शुरुआत में काया था कि जब महात्मा गांदी के हत्यावी है राम से लेके जैसरी राम असी के दसक नब्बे के दसक में नारा गुंजा देश की रा मंदिर का निर्मान जिसकी राज सुप्रिम कोड ने खोली है जिसका लगबख समर्थन देश के दुनिया के सभी वर्ग के लोग कर रहे हैं कुछ एक विरोत के सवर्ग उठे भी हैं लेकिन जो कुछ समर्थन हो रहा उसकी टाइमिंग को लेकि जरूर सवाल ले तो वेसे मे देखना दिल्चस्प होगा कि राम जी किसका बेडा पार करेंगे बत्ता का फाइनल माज इतना ही मुझे दीजिए जाजा तो राब देखते रहे हैं अनाधी टीवी नमस्कार